Hello friends, UK knitting में आपका स्वागत है। आज मैं आपके साथ बहुत ही सुंदर, बहुत ही आसान सिंगल कलर का पैटर्न शेयर करने जा रही हूँ। इस पैटर्न को आप ऑल प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। cardigan, कोटी, jacket, gents half sweater, बच्चों के ऑल प्रोजेक्ट, कैप आदि में बनके बहुत ही सुंदर हमारा ये पैटर्न आ जाता है और फ्रंट साइड से हमारा ये पैटर्न बनना स्टार्ट होता है। दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। न्यू वीडियोज़ की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन दबाना ना भूलें। वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं और वीडियो को लाइक करना न भूलें। अब देखिए फ्रंट साइड से पैटर्न की फर्स्ट रो, तो देखिए ये हमारा फ्रंट साइड है। अब देखिए फर्स्ट रो, ये पहला फंदा उतार लेंगे। पहला फंदा आप बुन के भी उतार सकते हैं और बिना बुने भी उतार सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे मैंने बिना बुने ये पहला फंदा उतार लिया, धागा अपनी साइड करेंगे और देखिए नेक्स्ट हमारे दस फंदों में पैटर्न आएगा। तो देखिए दस फंदों में से देखिए दो फंदे उल्टे बुनेंगे, एक और दो, ये दो फंदे उल्टे बुन दिए, धागा पीछे करेंगे। अब देखिए नेक्स्ट हमारे पास यहाँ पे आठ फंदे रह जाते हैं। अब आठ फंदों में से देखिए एक दो तीन, तीन फंदे छोड़ के ये चौथे नंबर का फंदा ऐसे राइट नीडल से उठाएंगे और देखिए ये तीन फंदे ऐसे स्लिप कर लेंगे। फिर देखिए इन तीन फंदों को ऐसे बैक साइड की तरफ से लेफ्ट नीडल से उठा लेंगे। ये देखिए ये तीन फंदे हमने लेफ्ट नीडल में उठा दिए और देखिए ये फंदा जो हमारा राइट नीडल में है इसको भी हमने लेफ्ट नीडल में शिफ्ट कर लेना है। ये देखिए फिर देखिए एक फंदा सीधा बुनेंगे, फिर देखिए नेक्स्ट फंदा भी हमने सीधा बुन लेना। देखिए दो फंदे सीधे आ गए। अब नेक्स्ट ये दो फंदे एक साथ बुन लेंगे, ये दो का एक कर दिए। फिर देखिए यहाँ पे ऐसे सिलाई में धागा लपेटेंगे जाली बनाने के लिए और देखिए नेक्स्ट हमने चार फंदे सीधे बुनने, एक दो तीन और चार। तो देखिए यहाँ पे टोटल हमारा ये दस फंदों में पैटर्न आ गया। दस फंदों में से देखिए ये दो फंदे उल्टे बुने और ये आठ फंदों में हमने पैटर्न डाला, तो ये टोटल दस फंदे हो गए। फिर देखिए यही प्रोसेस हमने आगे रिपीट करना है। तो देखिए धागा अपनी साइड करेंगे, दो फंदे उल्टे बुनेंगे, दो फंदे उल्टे बुन दिए, धागा पीछे करेंगे और देखिए नेक्स्ट हमने देखिए पैटर्न डालना है तो देखिए एक, दो, तीन तीन फंदे छोड़ने के बाद देखिए जो चौथे नंबर का फंदा है इसको देखिए आगे की साइड से राइट नीडल में उठाएँगे और आगे के तीन फंदे स्लिप करके ऐसे बैक साइड की तरफ़ से लेफ़्ट नीडल में उठा लेंगे। ये देखिए, फिर देखिए जो राइट नीडल में फंदा है इसको भी हमने लेफ़्ट नीडल में शिफ्ट कर लेना है। फिर देखिए दो फंदे सीधे बुनेंगे, एक और दो। ये दो फंदे सीधे बुने, दो फंदे सीधे बुनने के बाद देखिए दो फंदे एक साथ बुन लेंगे, ये दो का एक कर लेंगे, ये दो का एक किया। फिर देखिए यहाँ पे ऐसे सिलाई पे धागे को रोल करेंगे जाली डालने के लिए और चार फंदे सीधे बुनेंगे, ये चार फंदे सीधे बुन दिए। तो देखिए ये दस फंदों में हमारा यहाँ पे पैटर्न आ गया। दस फंदों में से देखिए दो फंदे उल्टे आए और आठ फंदों में पैटर्न आए, तो टोटल ये दस फंदे हो गए। फिर धागा अपनी साइड करेंगे, लास्ट में देखिए दो फंदे उल्टे बुन लेंगे, धागा पीछे, लास्ट का फंदा सीधा। तो देखिए ये फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की फर्स्ट रो कंप्लीट हो गई। हमारे प्रोजेक्ट में हमारे फर्स्ट रो में जितने भी फंदे होंगे हमने यही प्रोसेस रिपीट करते जाना है और अपनी फर्स्ट रो कंप्लीट कर लेनी है। अब देखिए बैक साइड से सेकंड रो। अब सेकंड रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे, धागा पीछे करेंगे और देखिए फ्रंट साइड की तरफ से देखिए जो फंदे उल्टे आए हैं वो बैक साइड से सीधे आ जाएंगे। तो देखिए दो फंदे सीधे बुनेंगे, ये दो फंदे सीधे, धागा अपनी साइड करेंगे और देखिए आठ फंदे उल्टे बुनेंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात और आठ। आठ फंदे उल्टे बुने, फिर धागा पीछे करेंगे, दो फंदे सीधे बुनेंगे, एक और दो। फिर धागा अपनी साइड, आठ फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात और आठ। फिर धागा पीछे करेंगे, दो फंदे सीधे बुन लेंगे, धागा अपनी साइड, लास्ट का फंदा उल्टा। तो देखिए ये बैक साइड से हमारी सेकंड रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से थर्ड रो। अब थर्ड रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे, धागा अपनी साइड, दो फंदे उल्टे बुनेंगे, धागा पीछे कर लेंगे और नेक्स्ट हमने चार फंदे सीधे बुनने। तो देखिए, एक, दो, तीन और चार। ये चार फंदे सीधे, चार फंदे सीधे बुनने के बाद देखिए यहाँ पे सिलाई पे धागा रोल करेंगे जाली डालने के लिए। और देखिए जो ये पहला वाला फंदा है इसको पीछे ले जाएँगे और पीछे के तीन फंदे आगे लाएँगे। तो देखिए बैक साइड की तरफ़ से हमने तीन फंदे राइट निडल में उठा लेने हैं। ये देखिए, और आगे फ्रंट साइड की तरफ़ से हमने जो फंदा देखिए स्लिप किया है इसको लेफ़्ट निडल में उठा लेंगे। तो देखिए इन फंदों को हमने ट्विस्ट कर दिया। फिर देखिए ये जो फंदे हमने राइट निडल में उठाए हैं तीनों फंदे, इनको देखिए ऐसे एक एक करके लेफ़्ट निडल में शिफ्ट कर लेंगे। अब देखिए इन दो फंदों को एक साथ बुनेंगे, दो का एक कर लेंगे। ये दो का एक करेंगे, फिर देखिए दो फंदे सीधे बुनेंगे। ये तो देखिए यहाँ पे हमारा ये दस फंदों में पैटर्न आ गया। फिर धागा अपनी साइड करेंगे, दो फंदे उल्टे बुनेंगे, धागा पीछे, चार फंदे सीधे। ये देखिए, फिर देखिए यहाँ पे जाली डालेंगे और देखिए जो पहला फंदा है इसको पीछे ले जाएँगे और पीछे के तीन फंदे आगे लाएँगे। तो देखिए जो पीछे के तीन फंदे हैं ये बैक साइड की तरफ़ से राइट निडल से उठा लेंगे और आगे का फंदा स्लिप कर लेंगे। आगे का फंदा स्लिप किया, फिर देखिए आगे की साइड से आगे वाला फंदा जो हमने स्लिप किया उसको लेफ़्ट निडल में उठाएँगे। फिर देखिए जो तीन फंदे हमने राइट निडल में उठाए हैं इनको लेफ़्ट निडल में शिफ्ट कर लेंगे। फिर देखिए नेक्स्ट हमने दो फंदे एक साथ बुन लेने हैं, दो का एक करेंगे। फिर देखिए दो फंदे एक एक करके सीधे बुन लेंगे। ये देखिए ये दस फंदों में हमारा यहाँ पे पैटर्न आ गया। फिर धागा अपनी साइड, लास्ट में देखिए दो फंदे उल्टे, धागा पीछे करेंगे और एक फंदा सीधा। तो देखिए ये फ्रंट साइड से हमारी थर्ड रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए बैक साइड से फोर्थ रो, फोर्थ रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे, धागा पीछे, दो फंदे सीधे, धागा अपनी साइड, आठ फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात और आठ। ये आठ फंदे उल्टे बुन दिए, धागा पीछे करेंगे, दो फंदे सीधे बुनेंगे, धागा अपनी साइड, आठ फंदे उल्टे बुन लेंगे।
धागा पीछे दो फंदे सीधे बुनेंगे, धागा अपनी साइड, लास्ट का फंदा उल्टा। ये देखिए बैक साइड से हमारी फोर्थ रो कंप्लीट हो गई। पूरे पैटर्न में हमने बैक साइड से यही प्रोसेस रिपीट करना है। अब देखिए फ्रंट साइड से फिफ्थ रो। अब फिफ्थ रो को हमने फ़र्स्ट रो की तरफ़ बुनते हुए कंप्लीट करना है। ये हमारा फोर रोज का पैटर्न है। यही फोर रोज हमने आगे रिपीट करते जाना है और बन के देखिए हमारा पैटर्न बन के कुछ इस तरह से आ जाएगा। ये देखिए बहुत ही सुंदर, बहुत ही आसान पैटर्न है। आप इसे ऑल प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो कृपया लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और आप हमारे चैनल में नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.